नमस्कार, आप देखना स्टार्ट कर चुके हैं Ayurvedic upchar. दोस्तों, छाछ जिसे बटर मिल्क भी कहा जाता है, कई लोगों को पसंद भी होती है। नियमित रूप से छाछ पीने से न केवल सेहत को फ़ायदा पहुंचता है बल्कि दिमाग को भी ठंडक मिलती है। साथ ही साथ त्वचा पर भी इसका अच्छा असर होता है। छाछ को पीने के अलावा इसके कुछ नुस्खे भी होते हैं जिन्हें आप आजमा सकते हैं और इसके बेहतरीन लाभ प्राप्त कर सकते हैं। तो आज का ये जो वीडियो है वो इसी बात पर आधारित है कि हमें छाछ का सेवन और ख़ास करके इन गर्मियों में क्यों ज़रूरी रूप से करना चाहिए। वीडियो को बिना स्किप किए हुए इसलिए अंत तक जरूर देखिएगा। नंबर वन, छाछ का सेवन भुने हुए जीरे के साथ किया जाए तो पाचन अच्छा होता है और पेट की गर्मी और अन्य समस्याओं से बचा जा सकता है। यह तरल बनाए रखता है आपके पेट को और सबसे अच्छी बात है कि आपके कब्जियत को तोड़ेगा, आपको बवासीर जैसी शिकायत नहीं होने देगा, पेट को गर्म नहीं होने देगा, ठंडा रखेगा, जो कि गर्मियों में शिकायत होती है। तो गर्मियों में छाछ का सेवन जरूर करना चाहिए। नंबर टू, मोटापा अधिक होने पर छाछ को छौंक करके सेंधा नमक डाल करके पीजिए, इससे फायदा होता है। उच्च रक्तचाप होने पर गिलोय का चूर्ण मट्ठे के साथ लेना चाहिए। वहीं पर सुबह शाम मट्ठा या दही की पतली लस्सी पीजिए, इससे स्मरण शक्ति तेज होती है, यानी कि आपकी यादाश्त मजबूत होती है। गर्मियों में इसलिए भी मट्ठे का सेवन करना चाहिए। नंबर थर्ड, बार बार हिचकी आ रही हो किसी को, ये समस्या परेशान करती हो तो छाछ में एक चम्मच सौंठ डाल करके सेवन करना काफ़ी लाभदायक होता है। उल्टी आने या फिर जी मिचलाने पर छाछ में जायफल घिस करके इसके मिश्रण को पीने से भी लाभ होता है। तो जब भी आपको जी मिचलाने की समस्या हो, उल्टी आने की समस्या हो या फिर हिचकी आ रही हो तो ये प्रयोग जरूर कीजिए। नंबर फोर, सौंदर्य समस्याओं के लिए भी छाछ बहुत फ़ायदेमंद चीज़ है। छाछ में आटा मिला करके बनाए गए लेप को त्वचा से लगा लीजिए। त्वचा पर जब आप लगाएंगे तो इससे झुर्रियाँ कम हो जाएंगी। इसके अलावा गुलाब की जड़ को छाछ में पीस करके चेहरे पर लगाने से मुहासे भी खत्म हो जाएंगे। नंबर फाइव, अगर आप अत्यधिक तनाव से गुजर रहे हैं या गुजर रही हैं तो नियमित रूप से छाछ का सेवन आपके लिए काफ़ी लाभदायक रहेगा। वहीं पर शरीर के साथ साथ दिमाग की गर्मी को भी कम करने में छाछ काफ़ी लाभप्रद औषधि है। नंबर सिक्स, शरीर के किसी भी भाग में जल जाने पर तुरंत छाछ लगा लीजिए, इससे लाभ होता है। खुजली की समस्या होने पर अमलतास के पत्ते छाछ में पीस लीजिए और शरीर पर मलिए। कुछ देर बाद स्नान कर लीजिए, शरीर की खुजली इससे नष्ट हो जाती है। नंबर सेवन, जहर को उतारने में भी इसका प्रयोग किया जाता है। किसी व्यक्ति द्वारा जहर खाने पर उसे बार-बार फीका मट्ठा पिलाने से लाभ होता है, परंतु डॉक्टर की सलाह इसमें बहुत ज़रूरी है। विषैले जीव जंतु के काटने पर मट्ठे में तंबाकू मिला करके लगाना काफ़ी लाभप्रद होता है। नंबर एट, एड़ियाँ फटने की समस्या होने पर छाछ बनाने पर निकलने वाला ताज़ा मक्खन लगाना चाहिए। ऐसा करने से फटी हुई एड़ियाँ जल्दी ठीक हो जाती हैं। नंबर नाइन, बाल झड़ने पर भी छाछ काफ़ी असरकारक औषधि है। इसके लिए बासी छाछ से सप्ताह में दो दिन बालों को धोना स्टार्ट कर दीजिए। ये बालों के लिए बेहतर है। जितनी दही उपयोगी है उतनी ही उपयोगी ये भी है। बस इसको थोड़ा पुराना कर लीजिएगा, जितना खट्टा हो जाएगा उतना बेहतर रहेगा आपके बालों के लिए। डैंड्रफ की समस्या को दूर करेगा, बालों को पोषण देगा, जिससे कि आपके बाल स्ट्रांग होंगे, शाइनेबल होंगे और झड़ेंगे नहीं, असमय सफ़ेद नहीं होंगे। छाछ का सेवन आपको डिहाइड्रेशन से भी बचाएगा। गर्मियों में जब इसका सेवन करेंगे तो आपके शरीर में पानी बना रहेगा, पानी का लेवल, जिससे कि डिहाइड्रेशन की समस्या नहीं होगी। तो ये बहुत अच्छी औषधि है, इसका सेवन जरूर करना चाहिए। उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो बहुत पसंद आई होगी। ऐसी नई वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, ताकि नई वीडियो जब भी हम लाएँ नोटिफिकेशन आप सभी को सबसे पहले मिले। साथ ही साथ लाइक कीजिए, वीडियो को पसंद आया तो शेयर कीजिए व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ, दोस्तों के साथ, ताकि उनको एक बेहतर जानकारी मिल सके। फिलहाल आज की इस वीडियो को इतना ही रखते हैं, विदा लेते हैं आज की इस वीडियो से। जुड़ेंगे नई वीडियो में, तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।